नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Daily news analysis 25 October 2021। आज की इंपॉर्टेंट न्यूज़ कौन कौन सा है चेक कर लेते हैं। वैसे आज मंडे है, मंडे न्यूज़ कम रहता है, संडे को ऑफिस वगैरह छुट्टी रहता है, इसलिए तो आज चार ही न्यूज़ मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा जो मुझे इंपॉर्टेंट लगा। सबसे पहला news, Afghanistan climate change in PM's agenda for G twenty COP twenty six meets. अब सबको पता है जी ट्वेंटी मीटिंग होने वाला है, कहाँ पे? इटली में। इटली इस बार जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी होस्ट कर रहा है एंड है C O P twenty six conference of parties जो United Nations climate change conference है, इसकी ट्वेंटी सिक्स एडिशन कहाँ होगा? ग्लासगो में होगा। ग्लासगो स्कॉटलैंड में है। Scotland is a part of United Kingdom. तो देखिए हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी जाएंगे दोनों मीटिंग के लिए। तो इसमें हमारी जो मेन एजेंडा क्या रहेंगे उसके बारे में बात किया हुआ है। एक तो सिचुएशन इन अफगानिस्तान के बारे में हम डिस्कस करेंगे, फिर climate change, obviously climate change के बारे में डिस्कस होगा, उसको कैसे टैकल किया जाए, एंड कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक। इसके अलावा भी कई सारे टॉपिक्स होगा, पर ये तीनों मेजर एजेंडा होने वाला है जिसके बारे में मीटिंग होगा दोनों मीटिंग में, बेसिकली जी ट्वेंटी में भी होगा, सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स में भी होगा। ठीक है, तो देखिए दोस्तों, PM Modi scheduled to visit Rome and Glasgow. Rome Italy का कैपिटल है, उधर जी ट्वेंटी मीट होगा। Glasgow from October twenty nine to November two to attend the sixteenth edition of G twenty summit. ये ध्यान दीजिएगा, जी ट्वेंटी का सिक्सटीन्थ एडिशन हो रहा है। पिछली बार सऊदी अरेबिया में हुआ था, इस बार वो इटली में होगा। As well as the world leaders summit of the C O P twenty six respectively. ठीक है, तो सबसे पहले जी ट्वेंटी समिट, इसके बाद सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स। और क्या बताया दोस्तों, G twenty is a global forum whose members account for more than eighty percent of the global GDP. देखिए जी ट्वेंटी में जितने कंट्रीज हैं वो पूरे ग्लोबल जीडीपी का एटी परसेंट कवर किया जाता है, एंड ग्लोबल ट्रेड का seventy five percent and total population का सिक्सटी परसेंट जी ट्वेंटी कंट्रीज में आता है। ठीक है, हर साल ये मिलता है सिंस, सिंस नाइनटीन नाइनटी नाइन से, and since two thousand eight a yearly summit with the participation of respective heads of state and government भी होता है। ठीक है, वैसे दोस्तों जी ट्वेंटी में जो हेड्स ऑफ द स्टेट मिलने से पहले कई सारे और भी मीटिंग्स होता है, जैसे और भी कई सारे मिनिस्टर्स, हायर ब्यूरोक्रेट्स, ऑफिशियल्स वगैरह मीटिंग करते हैं। इसके बाद फाइनली ये जो हेड्स ऑफ द स्टेट का मीटिंग होता है। ठीक है, फिर वही बात किया हुआ है कोरोना वायरस पैंडेमिक के बारे में, एड्रेसिंग क्लाइमेट चेंज के बारे में, overcoming poverty and inequality in various parts of the world, ये सब मेन एजेंडा होने वाला जी ट्वेंटी मीट में। एंड सिचुएशन अफगानिस्तान ऑब्वियसली बात है, उसके बारे में तो बात होगा ही होगा। एंड और कुछ इंपॉर्टेंट बात यह बोला है कि the prime minister last attended C O P twenty one in Paris in two thousand two fifty. ठीक है, हमारे प्राइम मिनिस्टर टू थाउजेंड फिफ्टीन में C O P twenty one attend किया था लेटेस्ट। उसी सी ओ पी में, मतलब कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी ट्वेंटी वन में पेरिस एग्रीमेंट साइन हुआ था। ठीक है, पेरिस एग्रीमेंट कब साइन हुआ था, कौन से सी ओ पी में साइन हुआ था, ये क्वेश्चन आ सकता है, ध्यान दीजिएगा, नोट्स में इनकॉर्पोरेट कीजिएगा। ठीक है, तो वही दोस्तों सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स में क्या क्या हो गया हमने कई बार डिस्कस किया है, पिछले एक हफ्ते से यही न्यूज़ आ रहा है जो सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स।
इसके बारे में। तो देखिए मोबिलाइजेशन ऑफ क्लाइमेट फाइनेंस के बारे में बात होगा। मोबिलाइजेशन ऑफ क्लाइमेट फाइनेंस मतलब मैंने आपको पहले ही बताया है कि जो डेवलप कंट्रीज है जिन्होंने ऑलरेडी बहुत सारे ग्रीन हाउस गैस एमिशंस किया है, जिसकी वजह से वो अमीर बन गया है, तो उनको डेवलपिंग कंट्रीज को फिनांस करना पड़ेगा नए नए टेक्नोलॉजीज अपनाने के लिए, कार्बन डाइऑक्साइड एमिशंस कम करने के लिए। तो डेवलप कंट्रीज की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि डेवलपिंग कंट्रीज को वो हेल्प करे, ठीक है, ग्रीन प्रोजेक्ट्स इंप्लीमेंट करने में। तो इस पर फिनांस की जरूरत है ना, उसको क्लाइमेट फाइनेंस बोलते हैं। बेसिकली क्लाइमेट फाइनेंस मतलब क्लाइमेट चेंज को टैकल करने के लिए जो कुछ भी किया जाए उसके लिए जो फिनांस मिलेगा, ठीक है। And action to strengthen climate adaptation, देखिए ऑलरेडी जो क्लाइमेट चेंज हो चुका है उसके साथ अडेप्ट करना है, उसके लिए कई सारे मेजर्स हमें अडॉप्ट करना पड़ेगा, है कि नहीं। फिर टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट एंड ट्रांसफर, देखिए नई नई टेक्नोलॉजी, नई नई टेक्नोलॉजी जो है वो डेवलप कंट्रीज के पास है। वो भी इसी बात है, जिनके पास पैसा ज़्यादा होगा उनके पास ज़्यादा टेक्नोलॉजी होगा, क्योंकि वही लोग ज़्यादा रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए पैसे खर्च करेंगे। तो जो डेवलप कंट्रीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी ये भी बनती है कि डेवलपिंग कंट्रीज़ को जो टेक्नोलॉजी आपने बनाया हो, मतलब ये ग्रीन हाउस गैस एमिशंस वगैरह कम करने के लिए, वो टेक्नोलॉजी भी हमें ट्रांसफर करे, है कि नहीं। And keeping in reach the Paris agreement goals of limiting the rising global temperature. ये तो आपको पता ही होगा, पेरिस एग्रीमेंट का फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट ऑब्जेक्टिव यह है कि जो ग्लोबल राइज ऑफ टेम्परेचर उसे 2 डिग्री सेल्सियस के अंदर कंटेन करना है, हो सके तो 1.5 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। इसके लिए इस बार सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स में सबसे बड़ा मुद्दा ये होगा कि zero emission target, zero emission target मतलब सॉरी जीरो नहीं, net zero, net zero emission target. ये बेसिकली जितना आप सी ओ टू एमिट करोगे उतना आपको अब्जॉर्ब भी करना पड़ेगा। तो इस तरीके से हर कंट्री को काम करना होगा। इसके लिए वो फोर्स कर रहे हैं। बेसिकली जो यूनाइटेड किंगडम दे किंगडम से जितने भी इंटरनेशनल डेलीगेशन वगैरह आए थे इंडिया में, वो इंडिया को ये बोला था आप नेट जीरो एमिशन टारगेट्स पे क्यों नहीं फोकस करते। तो इंडिया ने क्लियरली बोला था ये हमसे नहीं हो पाएगा, ये अगर हमसे होना भी है तो कम से कम हमें 50 साल और लग जाएंगे। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्लियर बोला था। हम ये नहीं बोल रहे कि हम बिल्कुल नहीं करेंगे नेट जीरो एमिशन, फिर भी हमें टाइम चाहिए, क्योंकि हमारी जो इकोनॉमी में इकोनॉमी है वो अभी फोसिल फ्यूल के ऊपर ज़्यादा डिपेंडेंट है, क्योंकि हमारी कंट्री में जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन वगैरह होता है वो कोल से मैक्सिमम होता है। करीब 86% of our electricity is being generated from coal, या तो आप थर्मल पावर बोल सकते हो, ठीक है। धीरे धीरे हम रिन्यूएबल एनर्जी, एनर्जी प्रोजेक्ट्स कर रहे हैं। वैसे हमारी टारगेट है 450 गीगावाट का 2030 तक। ऑलरेडी हमने करीब 146 गीगावाट अचीव कर चुका है, ठीक। इंडिया कर रहा है रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने का प्लान्स या फिर प्रोजेक्ट्स वगैरह ऑलरेडी इंप्लीमेंट किया है और भी काम कर रहे हैं गवर्नमेंट। फिर भी अभी के लिए ये नेट जीरो एमिशन टारगेट जो है, मतलब जितना आप सी ओ टू एमिट करोगे उतना अब्जॉर्ब करने वाली जो टारगेट है वो हमसे नहीं हो पाएगा, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्लियरली बोला है। तो ये सब है दोस्तों इंपॉर्टेंट बात इस न्यूज़ से सीखने के लिए। पेपर 3 जनरल स्टडीज 2 में global grouping and agreements involving India और अफेक्टिंग इंडिया से इंटरेस्ट में ये न्यूज़ आपको काम आएगा। अगला न्यूज़ है indigenous Muslims feel heat of eviction drive in Assam. देखिए रिसेंटली आपने एक न्यूज़ सुना होगा कि आसाम के दरान डिस्ट्रिक्ट में आसाम गवर्नमेंट एक Eviction drive चला रहा था। Eviction drive माने उधर जितने लोग रह रहे हैं उनको उधर से निकालने का एक ड्राइव। मतलब गवर्नमेंट को उस एरिया में कम से कम पच्चीस हजार एकड़ है, उधर एक government run Kharkuti farm project चलाना था। Basically it's an agriculture project जिसमें कई सारे एग्रीकल्चर एक्टिविटीज होगा, तो उसके लिए गवर्नमेंट को चाहिए था जगह। तो गवर्नमेंट ने इतना बड़ा एक एरिया में जितने फैमिलीज रह रहे थे उनको उधर से निकालने का फैसला लिया। तो डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटीज के थ्रू गवर्नमेंट उधर पहुंच गए और जून सेवन एंड सितंबर 23 के बीच में गवर्नमेंट ने उधर से कम से कम थाउजेंड माइग्रेंट मुस्लिम फैमिलीज को निकाला गया। अब जैसे जैसे ये Eviction drive आगे बढ़ता गया, जो फैमिलीज है वो प्रोटेस्ट करने लगे, कभी-कभी प्रोटेस्ट वायलेंट हो गया और वायलेंस की वजह से पुलिस फायरिंग हो गया और वो पुलिस फायरिंग की वजह से दो बंदों का मौत भी हो गया जिसमें एक महीना था। अब ये डेथ की वजह से Eviction drive टेम्पररली बंद करके रखा हुआ है। अब आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया होगा, गवर्नमेंट ऐसे क्यों कर रहा है, क्योंकि इतने फैमिलीज उधर रह रहे हैं तो गवर्नमेंट को उधर ही चलाना है कि घारकुटी फार्म प्रोजेक्ट। देखिए दोस्तों, इसका बैकग्राउंड आपको समझना पड़ेगा। एक्चुअली ये एरिया में इंडिजीनियस आसामीज मुस्लिम्स है जिनको गोरियास बोलते हैं। अब ये गोरियास ने 2015 में उस टाइम के आसाम गवर्नमेंट को एक कंप्लेन किया था, बेसिकली एक केस फाइल किया था under the Assam land grabbing prohibition act 2010। इन्होंने कंप्लेन में यह बोला था कि उस एरिया में कई सारे इलीगल बंगाली मुस्लिम माइग्रेंट्स हैं, तो ये इलीगल मुस्लिम बंगाली माइग्रेंट्स को उधर से निकालना है, ये बोल के इन्होंने कंप्लेन फाइल किया था। बेसिकली ये जो बंगाली माइग्रेंट्स मतलब ये लोग बांग्लादेशियों को बोल रहा होगा, तो इन लोगों को अच्छा नहीं लगा। बेसिकली जो इंडिजिनियस आसामीज मुस्लिम पॉपुलेशन है इनको ये अच्छा नहीं लगा कि कोई इलीगल माइग्रेंट्स आके उधर के जगह इंक्रोच कर रहे हैं, उधर उधर रहने लग रहा है, तो ये कंप्लेन किया था गवर्नमेंट को। तो उस टाइम पे इलेक्शन होने वाला था, तो बीजेपी अपने इलेक्शन मैनिफेस्टो में ये बोला कि अगर हम पावर में आएंगे सबसे पहला काम यही करेंगे कि जितने भी इलीगल बंगाली मुस्लिम माइग्रेंट्स हैं उनको उधर से निकालेंगे। तो गोरियास हो गए तो खुश, उन्होंने बोला ठीक है। तो जैसे गवर्नमेंट पावर में आ गया तो इन्होंने Eviction drive शुरू किया। तो गवर्नमेंट ने बहाना क्या लिया, गवर्नमेंट ने बोला हमें घारकुटी फार्म प्रोजेक्ट चलाना है, इसलिए उधर जितने लोग रह रहे हैं उनको उधर से निकालना पड़ेगा। अब गवर्नमेंट जहां ये खारकुटी फार्म प्रोजेक्ट चलाना चाह रहा है ना, उधर ही ये इलीगल मुस्लिम माइग्रेंट्स है। तो गवर्नमेंट का दो काम हो जाएगा, एक तो प्रोजेक्ट भी हो जाएगा एंड जो Eviction drive चलाना था, बेसिकली जो इलीगल माइग्रेंट बंगाली मुस्लिम सेटलर्स है उधर को उनको निकालना भी था। अब आप सोच रहे होंगे न्यूज में क्या लिखा है, indigenous Muslims feel heat of eviction drive in Assam. देखिए दोस्तों, जिन्होंने ये कंप्लेन किया था ना गोरियास, इनको भी अभी प्रॉब्लम हो रहा है, क्योंकि गवर्नमेंट जब Eviction drive शुरू किया इसमें यह भी पता चला है जो गोरियास उधर रह रहे हैं उनके पास भी कोई प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स नहीं है, है कि नहीं। पर ये जो गोरियास जो है वो एक्चुअली आसामीज मुस्लिम्स है, इंडिजिनियस आसामीज मुस्लिम्स है, जो जनरेशन से उधर सीजनल फार्मिंग, लाइव स्टॉक ग्रेजिंग वगैरह कर रहा था, मतलब गाय भैंस वगैरह पाल के सीजनल फार्मिंग वगैरह करके उधर रहने वाले लोग थे। अब इनको भी प्रॉब्लम हो गया, इसलिए ये न्यूज़ आया है। तो बेसिकली जिन्होंने कंप्लेन किया था इलीगल माइग्रेंट्स की वजह से हमें ठीक से जीना जी नहीं पा रहा है, उन्हीं लोगों को अभी निकालने का प्लान चल रहा है। मतलब जो कंप्लेन किया था वो बैकफेयर हो गया। ठीक है, यही न्यूज़ है दोस्तों।
तो इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि गवर्नमेंट पच्चीस हज़ार basically twenty five thousand five hundred and ninety five acres में Eviction drive चला रहा है। एंड ये जो लैंड है जहां ये Eviction drive वगैरह चल रहा है, this is divided by a channel of Brahmaputra into the part of Bengali Muslims are settled. Basically Bangla Brahmaputra river के एक चैनल भी इस तरफ से निकलता है, ठीक है। तो I hope आपको पूरा, पूरी जो कहानी वो समझ में आ गया होगा। तो that's it. Paper two general studies one population and associated issues में न्यूज़ आपको काम आएगा। वैसे दोस्तों इस न्यूज़ के बारे में आगे और भी डेवलपमेंट्स होते रहेंगे, तब आपको मैं अपडेट करता रहूँ। अगला न्यूज़ है China's new law formalises its LAC action. देखिए चाइनीज गवर्नमेंट की तरफ से एक नया लॉ आया हुआ है जिसको वो न्यू बॉर्डर लॉ कहते हैं, जो अगला जनवरी एक से इंप्लीमेंट होगा। इस लॉ में यह कहता है दोस्तों, the state and military to safeguard territory and combat any acts that undermine China's territorial claims. तो बेसिकली चाइना ने जितना टेरिटोरियल क्लेम करके रखा हुआ है वो सबको लीगलाइज कर रहा है। उनका जितना टेरिटोरियल क्लेम है उन्हें सेफगार्ड करने के लिए स्टेट एंड मिलिट्री को एक साथ मिलकर काम करना है। मतलब मिलिट्री की एक रेस्पॉन्सिबिलिटी बना दिया चाइना अगर कोई टेरिटोरी क्लेम कर रहा है उसको सेफगार्ड करने का। आपको एक चीज पता ही होगा, चाइना ने हर जगह अपना टेरिटोरियल क्लेम करके रखा हुआ है, चाहे वो साउथ चाइना सी में हो जो इनका नाइन डैश क्लेम है जो बिल्कुल इलीगल है, बिल्कुल इलॉजिकल है, और ताइवान के ऊपर इनका जो क्लेम है वो भी इलॉजिकल है। अब इंडिया में, इंडिया के साथ जो line of actual control area में जितना क्लेम हो रहा है वो भी इलॉजिकल है, भूटान के साथ जो किया हुआ है वो भी इलॉजिकल है। तो जितना इनका इलॉजिकल टेरिटोरियल क्लेम है उन सबको सपोर्ट करने के लिए गवर्नमेंट की तरफ से एक लॉ पास किया। बेसिकली सबको वो लीगलाइज किया या फिर फॉर्मलाइज कर लिया। ये लॉ एक्चुअली मार्च में ही प्रपोज किया था, जब इंडिया के साथ एलएसी में टेंशन हो रहा था ना, तब से ये लॉ प्रपोज किया था, अब जाके ये इंप्लीमेंट हुआ है, राइट। तो जितना गलत काम वो कर रहे हैं बेसिकली जो इंडियन बॉर्डर और भूटान बॉर्डर में, वो सबको वो लीगलाइज किया। बेसिकली इन्होंने ये जो फॉरवर्ड एरियाज में इतने मास ट्रूपिंग बेसिकली ट्रूप्स को डिप्लॉय किया है, ठीक है नहीं, एलएसी एरिया में, जबकि उन्हें करना नहीं चाहिए, वो किया इसलिए हमने भी किया है, ठीक है। ऐसा नहीं कि हमने पहले किया। हमारी जो एग्रीमेंट है, जो हमारी बाइलैटरल एग्रीमेंट्स वगैरह होता है बेसिकली बॉर्डर एरियाज को लेके, उसमें ये लिखा है जितने भी इस तरह के एरिया में ज़्यादा मिलिट्री डिप्लॉयमेंट नहीं होना चाहिए, पर वो लोग सुनते कहाँ हैं, वो लोग इस तरह के डिप्लॉयमेंट कर रखा है। एंड काफ़ी सारे फ्रंटियर विलेजेस भी कंस्ट्रक्ट करके रखा है इंडिया चाइना बॉर्डर में। ये न्यूज़ हमने कवर भी किया था। तो जितने काम इन्होंने किया है ना, बेसिकली जो गलत काम इन्होंने किया है अपना इलीगल टेरिटोरियल क्लेम्स के लिए, ये सबको सपोर्ट करेगा बेसिकली ये नया लॉ जो है। आप सबको पता है जो चाइनीज लेजिस्लेटर है that is largely controlled by the ruling communist party. देखिए चाइना में क्या होता है ना दोस्तों, गवर्नमेंट की इतना ज़्यादा चलता नहीं है, जो पार्टी है कम्युनिस्ट पार्टी, उन्हीं के जो पोलित ब्यूरो मेंबर्स वगैरह है वही डिसाइड करते हैं। इसलिए कम्युनिस्ट पार्टी को कैडर पार्टी बोलते हैं। मतलब जो पार्टी के जो इंटेलिजेंट पोलिट ब्यूरो मेंबर्स है वो कुछ डिसाइड करेंगे वही इंप्लीमेंट होगा, कोई इनके ओपोजिशन में नहीं बोलते हैं। जो पार्टी डिसाइड करते हैं वही गवर्नमेंट करते हैं। गवर्नमेंट अगर कोई लॉ पास किया या फिर कोई भी अपना पॉलिसी लेके आए, उसको जितने भी चाइनीज सिटीजन है उनको वो फॉलो करना ही करना है। अगर वो नहीं किया तो क्या होगा, ये हिस्ट्री ने हमने सिखाया है। इंडिया जैसा नहीं, कोई भी गवर्नमेंट कोई पॉलिसीज या स्कीम्स लेके आते हैं, इंटरवेंशंस लेके आते हैं, उन्हें अपोज करने के लिए काफ़ी सारे लोग खड़े हो जाते हैं और गवर्नमेंट कुछ कर भी नहीं पाते हैं। पर चाइना में ऐसा नहीं है, इसी वजह से चाइना इतना डेवलप भी हो गया, क्योंकि वो जो चाहे वो कर सकता है, किसी भी तरह का अपोजिशन उधर नहीं होता है, ठीक है। अब ये लॉ जो आ गया है इसमें कोई सरप्राइज नहीं है, ये क्या उसे भी भयंकर लॉ आएंगे, कोई उन्हें अपोज करने के लिए नहीं आएगा, वो अलग बात है, ठीक है। अब इस लॉ में बहुत कुछ लिखा हुआ है, कुल मिला के वही लिखा है दोस्तों, इन्होंने जितना भी गलत काम किए हैं या करने वाला है उन्हें सपोर्ट करने के लिए एक लॉ बनाया, बस वही आप समझ लीजिए। मोर डिटेल्स के लिए आप पूरा ये पढ़ सकते हो, मैं पीडीएफ आपको प्रोवाइड करूंगा। देखिए आर्टिकल 22 में क्या लिखा है इनका, ये जो नया लॉ का, PLA shall carry out border duties, मतलब पीएलए जो लिबरेशन आर्मी इनका, पीपल लिबरेशन आर्मी, इनको क्लियरली एक मैंडेट दिया है, they shall carry out border duties, they shall organise drills, resolutely prevent, stop and combat invasion, encroachment, provocation and other acts. मतलब देखिए बॉर्डर में ये जो गलत टेरिटोरी क्लेम करता है, इनकी वजह से ऑब्वियस ही बात है जो नेबरिंग कंट्री वो इनके अगेंस्ट कुछ करेगा तो इनको वो प्रोवोकिंग लगेगा। तो ये लॉ के अंदर ये लिखा है they can combat invasion, encroachment, provocation etcetera etcetera. तो बेसिकली वही लिखा है, आप समझ गए ना। पीपल लिबरेशन आर्मी को पूरी तरह उन्होंने पावर दे दिया। टेरिटोरियल एरिया में जितने भी क्लेम हमारा है उसे रोकने के लिए कोई नेबरिंग कंट्री आ रहा है उसके अगेंस्ट फाइट करो, बस वही है दोस्तों। और भी कुछ लिखा है, अच्छी बातें भी, handle land border related affairs with neighbouring countries through negotiations and properly resolve disputes and long standing border issues. तो ये भी लिखा है साथ साथ, अच्छी बात है कि नेगोशिएशन के, नेगोशिएशन के साथ भी चीज़ों को डिस्प्यूट, डिस्प्यूट्स को सॉल्व करना है। Paper 3 general studies 2, effect of policies and politics of developed and developing countries on India's interest and Indian diaspora में आपको ये न्यूज काम आएगा। आज का final news, Sabarmati river remains highly polluted. देखिए गुजरात का साबरमती रिवर, उधर पोल्यूशन बहुत ज्यादा हुआ है। 2014-15 से 2017-18 तक गवर्नमेंट ने करीब 200 करोड़ रुपए खर्च किए थे to curb pollution in the river, पर सिचुएशन जो है और वर्सन हुआ है, मतलब पोल्यूशन कंट्रोल बिल्कुल नहीं हुआ है, साबरमती रिवर का पोल्यूशन और ज्यादा हुआ है। तो गुजरात हाईकोर्ट ने ऑब्जर्व किया कि Ahmedabad municipal corporation and Gujarat pollution control board ने ठीक से काम नहीं किया है। देखिए इन दोनों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जितने भी सीवेज ट्रीटमेंट प्लान वगैरह है, सीवेज ट्रीटमेंट प्लान मतलब जितने भी इंडस्ट्रियल यूनिट्स वगैरह रहता है वो नदी में अपनी जो वेस्ट वाटर है उसको ट्रीट करने के बाद फ्लो आउट करते हैं।
पर देखिए अगर ये एसटीपी या सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट ठीक से काम नहीं करेंगे तो नदी में जो पानी पहुंचेगा वो वेस्ट वाटर होगा और उसमें जो पीएच वैल्यू वगैरह है वो ज़्यादा होगा। आपने पीएच वैल्यू के बारे में सुना होगा ना, ये जो सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट से बाहर जो पानी निकलना चाहिए उसका पीएच वैल्यू सेवन होना चाहिए, मतलब वाटर का पीएच वैल्यू पीएच वैल्यू सेवन से नीचे तो क्या होगा, वो होगा एसिडिक, और पीएच वैल्यू सेवन से ज़्यादा होगा तो वो होगा अल्कली या बेस आप बोल सकते हो। तो बेसिकली जितने भी एफ्लुएंट ट्रीटमेंट प्लान है या फिर सीवेज ट्रीटमेंट प्लान है उससे बाहर जो पानी निकलता है वो पोल्यूशन फ्री होना चाहिए। पर जितने भी sewage treatment plant Sabarmati river front में है वो सब ठीक से काम नहीं कर रहे हैं। और इसके लिए रेस्पॉन्सिबल कौन है? Ahmedabad municipal corporation and Gujarat pollution control board. तो गुजरात हाईकोर्ट ने स्ट्रिक्ट, स्ट्रिक्टली ये बोला है कि अगर आप इसी तरह काम करते रहोगे that will be dealt with strictly. ठीक है, तो हाईकोर्ट ने यह भी ऑब्जर्व किया the root cause of pollution in the Sabarmati was the lack of accountability on part of the authorities and there appears to be a nexus between officials and industry that discharge untreated effluents into the river stream. तो गुजरात हाईकोर्ट ने तो दे दिया इनको, बोला आप दोनों के बीच में कुछ एडजस्टमेंट तो नहीं है कि इतना सारा अनट्रीटेड एफ्लुएंट्स ये सारी इंडस्ट्रीज साबरमती रिवर में फेंक रहा है और रिवर पोल्यूट हो रहा है, आपको ये सब रोकना चाहिए, आप इनके साथ कुछ प्लान तो नहीं बना रहे। तो गुजरात हाईकोर्ट ने डायरेक्टली पूछ लिया दोस्तों। ठीक है, तो जस्टिसेस थे जेबी परदीवाला एंड वैभव नानावती। आपको एक और एक चीज पता होगा ना दोस्तों, ये गुजरात हाईकोर्ट का लाइव स्ट्रीमिंग चलता है, आप यूट्यूब में सर्च मारिए गुजरात हाईकोर्ट लाइव स्ट्रीमिंग आपको मिल जाएगा। ठीक है, मतलब लाइव आप देख सकते हो गुजरात हाईकोर्ट में क्या-क्या हियरिंग होता है। ठीक है, ये सारी चीजें। वैसे देखिए वही बात किया हुआ है, कोर्ट ने एक जॉइंट टास्क फोर्स सेटअप किया which submitted its report highlighting the failures of STPs and effluent treatment plant. तो ये जॉइंट टास्क फोर्स ने जो इन्वेस्टिगेशन किया, जो इंक्वायरी किया, उसमें से यह पता चला जितने भी एसटीपी है या फिर ईटीपी है, ईटीपी माने एफ्लुएंट ट्रीटमेंट प्लांट, एसटीपी माने सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट, ये जितने भी हो कोई भी काम नहीं कर रहे ठीक से। मतलब जितने भी इंडस्ट्रियल वेस्ट वाटर जो पानी साबरमती रिवर में आ रहा है वो पूरा पोल्यूटेड है, फुल ऑफ एफ्लुएंट्स है, फुल ऑफ सीवेज है। देखिए क्या क्या होता है हमारे देश में। ठीक है दोस्तों, और JTF and the amicus curiae Hemant Shah, देखिए कोर्ट ने एक अमिकस क्यूरी भी अपॉइंट किया था। अब ये अमिकस क्यूरी मतलब क्या होता है, देखिए फ्रेंड ऑफ द कोर्ट, मतलब कोर्ट को देखिए कोर्ट में बैठ के सब कुछ पता नहीं चलेगा, तो कोर्ट क्या करेगा, ऐसा कोई एडवोकेट को अपॉइंट करेगा as the amicus curiae. Amicus curiae word का मतलब होता है फ्रेंड ऑफ द कोर्ट, वो जाके पूरा इन्वेस्टिगेशन करेगा, उन्हें एक कोर्ट का पावर होगा, समझे आप। मतलब देखिए अगर कोर्ट को साबरमती रिवर पोल्यूशन के बारे में सब कुछ पता करना है, ऑन ग्राउंड में, ऑन ग्राउंड रिपोर्ट्स चाहिए, तो कोर्ट उधर जाके सब कुछ देख नहीं सकते ना जज जाके, क्योंकि जज के पास इतना टाइम भी नहीं है, उतना मालूम भी नहीं होगा। तो कोर्ट क्या करेगा, ऐसे एक बंदे को या एक एडवोकेट को अपॉइंट करेगा एज एन अमिकस क्यूरी, वो जाके सब कुछ देखेगा।
वो आके रिपोर्ट बोलेगा साहब ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है। तो ये होता है अमिकस क्यूरी। तो कोर्ट ने जॉइंट टास्क फोर्स के साथ साथ एक अमिकस क्यूरी भी अपॉइंट किया था, जिन्होंने ये बोला था कि the Sabarmati river front was in poor state due to the legal as well as illegal release of untreated industrial effluents and sewage water in Ahmedabad city. तो अहमदाबाद, अहमदाबाद सिटी में जितने इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स है वो जो सीवेज वाटर है वो सब अनट्रीटेड होके नदी में आ रहा है, ठीक है। तो ये सारी बातें दोस्तों 2019 में ये report by no governmental organisation Paryavaran Suraksha Samiti reveal that 120 kilometre of the river before it meets the Arabian Sea in Gujarat was ridden with industrial effluents and sewage. जैसे इससे पहले भी कई सारे रिपोर्ट्स आया था, इवन नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन से भी रिपोर्ट आया था, जैसे पर्यावरण सुरक्षा समिति जैसे एजेंसी से इन्होंने बोला था 120 kilometre stretch of the river में फुल ऑफ इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स है एंड सीवेज है, राइट। अब ये साबरमती रिवर के बारे में कुछ डिटेल्स। ये अरवली हिल्स हमारे राजस्थान में जो है ओल्डेस्ट माउंटेन रेंज है हमारा, उधर से ओरिजिनेट होता है। ये अरेबियन सी से मिलता है in the gulf of Khambhat area. Total 371 kilometre इसका डिस्टेंस है। ये पास करता है राजस्थान में Udaipur district, Aravalli, Sabarkantha and Gandhinagar, Ahmedabad, Kheda in Gujarat. Total catchment area 21,674 kilo square kilometre है। एक सीजनल रिवर है, मानसून में ज़्यादा पानी होता है, with little or no flow post monsoon as both Rajasthan and Gujarat from where it originates are drought prone. देखिए ओनली मानसून सीजन में सबरमती रिवर में इतना पानी होता है, जो नॉन मानसून सीजन में पानी बहुत कम है, ठीक है, क्योंकि आपको पता है राजस्थान गुजरात में वैसे भी पानी नहीं है, तो ये सारे प्रॉब्लम्स है। तो ऐसा एक रिवर में इतना ज़्यादा पोल्यूशन हो रहा है, वो भी इलीगल। देखिए क्या बोलूँ मैं, हमारी जो अथॉरिटीज़ की काबिलियत इसमें से पता चलता है कि इतनी सारी प्रॉब्लम्स हमारे देश में है, उसके साथ साथ ये पोल्यूशन का भी है कि नहीं। पेपर फॉर जनरल स्टडीज 3 में पोल्यूशन इश्यूज में आपको ये न्यूज़ काम आएगा। तो दोस्तों that's end of it. I hope आप मुझे फॉलो कर पाया। आप लोगों की वैल्यूएबल सजेशंस एंड कमेंट्स आप मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.